Hello everyone, welcome back to my channel दू मूलपरती में बनेगी बेसिक और असनातक शिक्छकों की मेधा सुची पंचायत, प्रखंड, नगर पंचायत और नगर निगम सिक्छक नियोजनिकाई में मेधा सुची बनाने को सकती शिक्छक बहाली में पार दर्शिता को लेकर दिया गया आदेश, विशैबार अलग-अलग बनेगी मेधा सुची कारेबाही पंची की भी होगी जाच बरताल D.E.O. ने कहा कि बेशिक ग्रेड वर्ग एक से पांस तक में शामाने और उर्दू सिक्छा के अलग-अलग सुची बनेगी वही असनाता ग्रेड में बर्ग 6-8 तक के सभी विशैबार मेधा सुची बनेगी सभी नियोजन इकाई अपनी कारेबाही पंची की जाच कर उसका अनुमोधन भी करा कर लाएंगे दिब्यांग और सतंतरता सिनानी का रहेगा कॉलम D.E.O. ने कहा कि सभी नियोजन इकाईों को फॉर्मेट उपलग करा दिया गया है उन्होंने बताया कि मेधा सुची में दिब्यांग और सतंतरता सिनानी के पोता, पोती, नाती, नतनी वाले अभ्यारतियों के लिए अलग से कॉलम रहेगा इन अभ्यारती का भी नियोजन किया जाएगा बिहार शिक्षक वहली मे इस पर दो मूल प्रती में basic और अस्तना तक शिक्षकों की मेधा सुची बनानी होगी पंचाथ प्रखर नगर-पंचाथ और नगर निकम शिक्षक नियोजन इकाई में मेधा सुची बनने को लेकर बिभागने या निर्देश दिया है शिक्षक वाली की प्रक्रिया जिली में एक बार फिर शुरू हो चुकी है पहले से आबेदन के बाद अवेनाई हो इससे डियलेट करने वाले अभ्यारती भी आबेदन दे रहे हैं मेधासुजी में किशी तरह का हेर फेर नहीं हो इसको लेकर प्रक्रिया बदली गई है अनसारी ने कहा कि नियोज निकाई की बैठक में अब दोनों का नुमोदन कराना है और इस नियूज को हम अल्रेडी शेयर कर चुके हैं दिब्यांगे अभ्यारती सीटर पे पचास पिस्दी पर होगे तो मैं अल्रेडी आप लोगों से शेयर कर चुकी हूँ तो मिलती हूँ फिर आप लोगों से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई